की फोकस बहुत इसके बाद आता हूं आप लोग के एक्सपेक्ट कर रहे हैं यह तो गुद बॉनिंग आशीश रिखे जहां तक की रिलाइंस का सवाल है पांच जो पॉइंट्स सबसे बड़े हैं उनमें सबसे पहले और सबसे टॉप मार्केट का एक्सपेक्टेशन है वैल् आप चैर्मेंस आप दे दें तो यह बहुत जबर्दस तरीके से शेयर के लिए काम करता हूँ दिखाई देगा दो तीन एजीएम पहले मुझे याद है इन्होंने कहा था कि इस टेक्सेल के जरीए वैल्य उन्लॉकिंग के जरीए आईट्यों के जरीए कुछ न कुछ न कु किसे साब से मैनेजमेंट की आउटलुक है किसे साबसे निवेश होगा किसी साबसे रैंप अफ ओप होगा किसे साबसे आप से लौंच होगा क्योंकि एक हजार सिटी और टाउन में ऑर चेस्ट हो चुका है यह तो उस पर डीटेल्स अवेटेड होंगी इसके अलाबा रीटेल बिजनस खास करके जो ऑफलाइन और ऑनलाइन बिजनस है कैसे जीओ मार्ट हो चाहे वो इंटीग्रेशन हो कि दाना शोरगा क्योंकि इन्होंने मेटा यानि कि फेस्वुक और वाटसाइट के साथ अनौसमेंट की थी कि यहां इंटीग्रेशन होगा त क्योंकि यहां 75,000 क्रोड का निवेश पिछले AGM में अनौस किया गया था यहां किस हिसाब से प्रोजेक्स चल रहे हैं एक्जिक्यूट हो रहे हैं जामनगर में जो ग्रीन हाइड्रोजन एक्राइजर है वहां कितना निवेश हुआ है अभी तक और किस हिसाब से वहां आप आपको जो है अर्दिंग्स वाइज या व्यू वाइज वह चीज अभी ताफिक इंपॉर्टन है कि इस AGM यह पांच चीज़ रखे रखे रडार पे वाल्यों लॉकिंग साइजी लॉंच की डिटेल रिटेल का रैंप अप गिरीन अजी के परदर पूश यापडेट्स और तागेट्स के साथ ठीक है लेकर विरू अब एक बार होट स्टॉक्स आज के शीट स्टॉटी करने के बाद कौन कौन स्टॉक्स आज रडार पे रखने